क्या कभी अपने सोचा है कि अगर जिल में रहती वे कोई आरोपी चुनाव लड़ सकता है तो उसे वोट डालने क्यों नहीं दिया जाता है। क्या खिर क्यों? चलि हम आपको बताते हैं अगर कोई वेक्ति जिल में बंद है या नियाई खिरासित में है तो उसके चुनाव लड़ने पर तब तक रोक नहीं है जब तक उसे किसी मामले में दोशी करार ना दिया जाए। बाद में जब ये मामला सुप्रीम कोट पहुंचा तो 2010 में सुप्रीम कोट ने भी इस फैसले पर मोहड लगा दी थी। हलाकि सुप्रीम कोट के फैसले के बाद ततकालिन यूपे सरकार ने जनप्रतिनिदी कानून में संशोधन किया था। संशोधन के बाद जेल में बंद व्यक्तियों को चुनाव लड़ने के अनुमती मिल गई थी। हलाकि वोट डालने का अदिकार अभी भी इन नहीं मिला था। जनप्रतिनिदी कानून में हुए इस संशोधन को पहले दिल्ली हाई कोट और फिर सुप्रीम हाई कोट में भी चुनावती दी गए थी। प्रतिनिदी कानून की धारा 62-5 के अनुसार जेल में बंद कोई भी व्यक्ति वोट नहीं डाल सकता। फिर चाहे वो हिरासत में हो या फिर सजा काट रहा हो।